हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही कह रहा हूं मैं, हम बहुत ही नज़दीक हैं एक जार्विस जैसे AI के। जैसे आपको पता होगा आयरन मैन मूवीज में जार्विस आया है, जो कुछ भी बात मानता है उसकी, एकदम पर्सनल असिस्टेंट है उसका। अभी दुनिया में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। हमारे यहाँ स्मार्ट स्पीकर्स वगैरह हैं, बट वो इतना कैपेबल नहीं है। बट Windows ने जब से ये copilot नाम की चीज़ निकाली है, उसके बाद मुझे लग रहा है कि ये वक्त बहुत ही जल्दी आने वाला है। आपको मालूम होगा पूरी दुनिया में जो सबसे पॉपुलर operating system है computers के लिए वो Windows है। और ऐसे operating system में अगर AI कैपेबिलिटीज दी जाए हर एप्लीकेशन में, इसका मतलब है ये बहुत ही पावरफुल होने वाला है और ह्यूमन इनपुट और जो मेहनत है वो ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है। देखो, एनवीडिया के जो सीईओ वगैरह उनका ये कहना है कि अब प्रोग्रामिंग सिर्फ प्रोग्रामर्स तक ही नहीं रह गई है। अब जो इंसान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से नॉर्मल लैंग्वेज में बात कर सकता है वो भी कोडिंग कर सकता है। जैसे मैंने चैट जीपीटी को बोल दिया कि मुझे एक प्रोग्राम बना के दो जो ये ये चीज़ करे, ये ये चीज़ करे, वो वो चीज़ करे, तो मैं softwares बेसिकली अपने बोलने पर बना सकता हूँ। एक नॉर्मल लैंग्वेज में मैं बोलकर एक AI से एक सॉफ्टवेयर तैयार करवा सकता हूं, जबकि मुझे कोडिंग नहीं आती। ऐसे ही जैसे ये Windows का copilot जो प्रोजेक्ट है, copilot का मतलब क्या होता है? copilot का मतलब होता है कि जब हम कोई प्लेन वगैरह उड़ा रहे होते हैं, हमारे साथ में उड़ाने वाला या हमारे मदद करने वाला। ऐसे ही Windows में अगर आप कोई काम करते हो कंप्यूटर में, तो जो काम आप नहीं कर पा रहे हो या आप करना नहीं चाहते, वो आपके बोलने पर वो copilot कर देगा। अब इसका एक साइड बार खुल जाएगा। ओपन AI की जो पार्टनरशिप Microsoft के साथ हुई है, उसने तो धमाल मचा के रख दिया है। तो वहां पर आप कोई भी एप्लीकेशन खोलो, कोई भी सॉफ्टवेयर खोलो और उसे बोलो कि भाई मुझे एक्सेल में ये ये चीज़ करनी है, वो वो चीज़ करनी है, तो फॉर्मूला लगाने की जरूरत ही नहीं है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑटोमेटिकली आपके टेबल्स तैयार कर देगा, आपकी स्प्रेडशीट या जो भी आप तैयार करना चाहते हो बना देगा, ईमेल लिख देगा। कोई भी अगर आपकी बड़ी पीडीएफ फाइल है जिसमें टर्म्स एंड कंडीशन लिखे हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स लिखा है, उसे समराइज करके आपको पॉइंट बाय पॉइंट समझा देगा। <laughs> अरे वाह, तो चीजें बहुत आसान हो गई है भाई, एक सुपर पावर आ गई है Windows में। अब यह भी है कि कुछ बड़ा आप लिखते हो, कुछ क्रिएटिव करते हो, तो उसमें भी आपकी काफी मदद कर सकता है। तो सही तौर पे कहें तो अब ऐसा असिस्टेंट आपके पास आ गया और मोड ऑफ इनपुट भी आप डिसाइड कर सकते हैं। हो सकता है आप ऐसे इंसान हो जो टाइपिंग करना ज्यादा पसंद नहीं करते हो, तो आप उस AI से बोल के भी बात कर सकते हो और वो आपको सुनेगा और आपके वो सारे काम कंप्लीट कर देगा। इससे एक बहुत बड़ी चीज़ ये भी हुई है, जैसे कि मैं अभी रिसेंटली एक वर्ल्ड रिकॉर्ड वीडियो बना रहा था, पता नहीं मेरे दिमाग में क्या आया, तो मैंने क्या किया, डेढ़ घंटे की एक वीडियो बनाई जिसमें 101 एंड्रॉइड की प्रॉब्लम्स और सोल्यूशन मैंने उस पर बताई, एक रिकॉर्ड बनाया। तो उस वीडियो को बनाने में मैंने क्या किया कि अब क्योंकि बहुत सारे एक टेक में तो बना नहीं, मतलब एक ही उसमें बनाया पर बीच में कुछ कट्स भी हैं, तो मैंने उस वीडियो को 101 बार काटा होगा। अब उसका टाइम स्टैम्प लिखना कितना मुश्किल होगा आप समझते हैं। अगर आपने थोड़ी बहुत वीडियो एडिटिंग की हो तो आपको पता होगा जितने कट्स होते हैं, टाइम स्टैम्प्स लिखना होता है, मतलब 101 बार मुझे जाके लिखना होता है कि 1 मिनट 30 सेकंड पे ये है, 4 मिनट 2 सेकंड पे ये है। ये बहुत लेंथी प्रोसेस होता है। मुझे नहीं पता था कि एडोबी प्रीमियर में अप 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 बटन दबाने से वो अपने आप जो स्टार्टिंग है हर एक सेगमेंट की वो दिखाता है।
तो मैं क्या करता था, हमेशा माउस पॉइंटर से देखता था। मुझे ये मालूम ही नहीं था, मेरे कहने का ये मतलब है कि मुझे ये मालूम ही नहीं था कि ऐसा कोई फंक्शन, ऐसा कोई फीचर एडोबे प्रीमियर में है, जबकि वो सालों से है। यही चीज का फायदा अभी copilot से मिलने वाला है। हमारे Windows में हमें कई बार ये नहीं पता होता कि ऐसा कोई फीचर या ऐसी कोई एप्लीकेशन है भी, लेकिन अब हम बात कर पाएंगे उस copilot से कि हमें यार ये चीज करनी है, तो वो ऑटोमेटिकली हमें डायरेक्ट कर देगा कि हाँ Windows में ऐसा एक टूल है। क्या आपको पता है Windows में बाय डिफॉल्ट एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर आता है? बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं है। Windows में बाय डिफॉल्ट एक ऐसा स्क्रीनशॉट लेने वाला फीचर आता है जिसे आप कुछ भी स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो इतना ड्रॉ करके उसका स्क्रीनशॉट वहीं से ले सकते हो, उसे पीएनजी में सेव कर सकते हो, ओपन में सेव कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। तो ये बहुत ही पावरफुल टूल है, लेकिन बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है ये एग्जिस्ट करता है। पर लोगों को प्रॉब्लम तो है कि मुझे एक स्क्रीनशॉट लेना है। तो अभी आप जिन लोगों को नहीं पता होगा कि ऐसा स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो वो copilot को बोलेगा Windows के, मुझे यार स्क्रीन रिकॉर्ड करना है लेकिन मेरे पास ओबीएस नहीं है। तो Windows बोलेगा बस इतनी सी बात, अरे तुमको पता है Windows के साथ तो पहले से स्क्रीन रिकॉर्डर आता है, तो वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा। तो जिन लोगों को नहीं पता कि आप उनका Windows क्या-क्या कर सकता है, अब वो चीजें कर पाएगा। सबसे बड़ा फायदा copilot का यही होने वाला है और काम भी आसान होने वाला है। तो मेरी नजर में अब हम बहुत दूर नहीं रह गए हैं ऐसे AI से जो हमारी बातें मानेगा, करेगा, और कंप्यूटर में जो यूजर का इनपुट और मेहनत है वो लगभग खत्म होने वाली है। प्रोग्रामर्स की जो मेहनत है उसको अब इतना अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा, बिकॉज एक नॉर्मल बोलने वाला इंसान भी कोडिंग कर पाएगा। बट हाँ, कोडर्स कभी जाने वाले नहीं है, बिकॉज AI बनाने के लिए भी तो कोडर्स चाहिए ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एक्सपर्ट चाहिए, क्योंकि AI कोड कर रहा है लेकिन AI को बनाने वाले भी तो लोग चाहिए। तो ये लूप कभी खत्म नहीं होने वाला। ये मेरी राय थी Windows के copilot प्रोजेक्ट को लेकर। अब बहुत ही अच्छा है यार, वो रीराइट कर सकता, सब कुछ कर सकता है। और मुझे बहुत अजीब लग रहा है कि एप्पल कंपनी अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बहुत दूर क्यों है। अभी तक कुछ भी सुनने को नहीं मिला एप्पल कंपनी से कि उन्होंने AI बेस्ड कुछ ऐसी चीज बनाई हो। बात करें गूगल की तो वो भी AI पर लगा हुआ है, बात करें Microsoft की तो वो भी AI पर लगा हुआ है, लेकिन एप्पल अपने आईफोन और इन सब के अलावा मुझे और कुछ AI बेस्ड चीज करता हुआ नजर नहीं आ रहा है। वैसे एप्पल बदनाम है चीज़ों को लेट अडेप्ट करने के लिए, बट मेरे हिसाब से उसको कर लेना चाहिए। अगर वो नहीं करता तो बहुत पीछे रह जाएगा। उनको अपने स्मार्टफोन में और उन सब चीज़ों में AI का ज़्यादा वो करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आपकी क्या राय है मुझे बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप देख रहे हैं Cyber सागर, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अभिषेक सागर। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, एथिकल हैकिंग सीखनी है डिस्क्रिप्शन चेक करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.